नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। आज मैं आप लोगों के लिए 20 जनवरी के प्रथम शिफ्ट और सेकंड शिफ्ट में आए हुए सभी जीके और जीएस के रियल और ऑथेंटिक प्रश्नों की वीडियो सीरीज लेकर आया हूँ। इस प्रश्न में हमारे लगभग 40 में से बहत्तर पचहत्तर प्रश्न हैं और ये सारे प्रश्न रियल और ऑथेंटिक हैं। तो ठीक है, शुरू करते हैं अपने पहले प्रश्न से। अगर वीडियो आप लोग को अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करिएगा और वीडियो को अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर करिएगा। तो हम लोग यहाँ से देखते हैं बीस जनवरी के प्रथम शिफ्ट में आए हुए कुछ प्रश्न, ठीक है। तो पहला प्रश्न जो आया था, टकला माखन मरुस्थल कहाँ पर है? तो जो टकला माखन मरुस्थल है वो चीन देश में पड़ता है, ठीक है। अगला प्रश्न आपसे पूछा था, मूल अधिकारों को वरीयता किस संविधान संशोधन में दिया गया है? तो ये जो मूल अधिकारों को जो वरीयता है ये संविधान के बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर में दिया गया है, ठीक है। अगला प्रश्न आपसे पूछा गया था, गांधी जी दक्षिण अफ्रीका में रहते हुए कौन सा अखबार जारी किया था? तो गांधी जी ने दक्षिण अफ्रीका में रहते हुए इंडियन ओपिनियन नामक अखबार जारी किया था, ठीक है। अगला प्रश्न आपसे पूछा था, भूमध्य सागर का सबसे गहरा, सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है? तो सिसिली द्वीप है भूमध्य सागर का सबसे बड़ा द्वीप, ठीक है। अगला प्रश्न आपसे पूछा था, मोबाइल टावर से निकलने वाले रेडिएशन के लेवल को जांच करने के लिए कौन से ऐप को लॉन्च किया गया है? तो इसका नाम है तरंग संचार ऐप, ठीक है। अगला प्रश्न आपसे पूछा गया है, अंतर्राष्ट्रीय चावल अनुसंधान केंद्र कहाँ पे है? तो जो अंतर्राष्ट्रीय चावल अनुसंधान केंद्र है वो फिलीपींस के लगुंडा में है, ठीक है। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न जो आपसे पूछा गया था, पाथर पेंसिल उपन्यास के लेखक कौन है? तो विभूति भूषण बंदोपाध्याय हैं पाथर पेंसिल पेंसिल के लेखक, ठीक है। अगला प्रश्न आपसे पूछा था, गैलापगोस द्वीप समूह किस वैज्ञानिक के अध्ययन या खोज से संबंधित है? तो गैलापगोस द्वीप जो है चार्ल्स डार्विन संबंधित है, ठीक है। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न आपसे पूछा था, एशियाई शेर कहाँ पाए जाते हैं? तो एशियाई शेर जो पाए जाते हैं गुजरात राज्य में पाए जाते हैं, ठीक है। अगला प्रश्न आपसे पूछा था, इंदिरा गांधी राष्ट्रीय कला केंद्र कहाँ है? तो इंदिरा गांधी राष्ट्रीय कला केंद्र जो है नई दिल्ली में है और इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ सत्तासी में। अगला प्रश्न आपसे पूछा था, गल्फ स्ट्रीम का उद्गम कहाँ से होता है? जो गल्फ स्ट्रीम हमारी गर्म जलधारा है ये मैक्सिको से इसका उत्पन्न होता है, ठीक है। अगला प्रश्न आपसे पूछा था, 2007 का नोबेल प्राइज किसे मिला था? तो 2007 का जो शांति के क्षेत्र में नोबेल आपसे पूछा था, तो 2007 का शांति का क्षेत्र का जो नोबेल है I P C C and A L को मिला था, ठीक है। अगला प्रश्न आपसे पूछा था, सी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज किसने विकसित की है? तो डेनिस रिचर्ड ने उन्नीस सौ बहत्तर से उन्नीस सौ तिहत्तर के बीच में इसको बनाया है, C plus sorry C programming language को, ठीक है। अगला प्रश्न आपने पूछा था, गेहूं का वैज्ञानिक नाम क्या है? तो टेरी टेरिटिकुलम एसिटिवम है, टेरिटुकुलम एसिटिवियम है हमारा गेहूँ का वैज्ञानिक नाम, ठीक है। अगला प्रश्न आपसे पूछा था, होमो सैपियंस शब्द किसने दिया है? तो कार्ल लीनियस ने दिया है होमो सैपियंस नाम, जो कि मानव का वैज्ञानिक नाम है, ठीक है। और इसको उन्नीस सौ अट्ठावन में इन्होंने दिया था, प्रतिपादित किया था। अगला प्रश्न आपसे पूछा था, प्रशांत और अटलांटिक महासागर में कौन सी जलधाराएँ प्रशांत और अटलांटिक महासागर को कौन सी जलधारा अलग करती है? तो मेगलन की जो संधि है वो प्रशांत महासागर और अटलांटिक महासागर को अलग करती है, ठीक है। अगला प्रश्न आपसे पूछा था, नीति आयोग के सीईओ कौन है? तो नीति आयोग के जो सीईओ हैं अमिताभ कांत जी हैं, ठीक है। अगला प्रश्न आपसे पूछा था, अक्टूबर 2020 तक आरबीआई के गवर्नर कौन है? तो शक्तिकांत दास जो है अक्टूबर 2020 तक आरबीआई के गवर्नर हैं। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न जो आपसे पूछा था, आईपीएल में सर्वाधिक रन स्कोर जिसको हम लोग ऑरेंज कैप के नाम से जानते हैं वो किसे मिला था? तो केएल राहुल को मिला था। अगला प्रश्न आपसे पूछते हैं, पूछा था लोकसभा के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो जीवी मावलंकर जो थे लोकसभा के प्रथम अध्यक्ष थे, ठीक है। अगला प्रश्न आपसे पूछा था, गरीबी रेखा के, ये क्वेश्चन दो तीन बार पूछा जा चुका है, गरीबी रेखा से नीचे जीवन यापन करने वाले परिवार के लिए फ्री एलपीजी कनेक्शन उपलब्ध करने वाला कौन सी योजना कौन सी योजना लॉन्च की गई थी? तो उज्ज्वला योजना लॉन्च की गई थी गरीब परिवारों से नीचे जीवन यापन करने वाले व्यक्तियों की। अगला प्रश्न आपसे पूछा था, राजनीति में पद्म विभूषण 2020 पुरस्कार किसे मिला है? तो राजनीति में सात लोग, मतलब सात लोगों को पद्म विभूषण पुरस्कार मिला है, जिसमें से दो लोग सुषमा स्वराज जी व अरुण जेटली को पद्म विभूषण पुरस्कार 2020 में मिला है, ठीक है। अगला प्रश्न आपसे पूछा था, इंडिया डिवाइडेड पुस्तक के लेखक कौन है? तो राजेंद्र प्रसाद हैं इंडिया डिवाइडेड पुस्तक के लेखक। अगला प्रश्न आपसे पूछा था, 2015 में असंगठित क्षेत्र में काम करने वालों के लिए कौन सी योजना चलाई गई थी? तो अटल पेंशन योजना चलाई गई थी 2015 में। इसको लॉन्च कब किया गया था? 9 मई 2015 को, ठीक है। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न आपसे पूछा था, स्वतंत्रता के बाद संविधान सभा का प्रथम अध्यक्ष कौन बने थे? तो राजेंद्र प्रसाद बने थे स्वतंत्रता के बाद भारतीय संविधान के प्रथम अध्यक्ष। अगला प्रश्न आपसे पूछा था, इंडिया गेट को डिजाइन किसने किया था? तो इरविन लुटियंस ने इंडिया गेट को डिजाइन किया था, ठीक है। इसका पहले नाम इंडिया गेट से पहले इसका नाम किंग वे था, ठीक है, और इसको बनाया गया था 1921 से 31 के बीच में। अगला प्रश्न आपसे पूछा था, किसे सुपर नेटवर्क कहा जाता है? तो इंटरनेट प्रोटोकॉल को सुपर नेट सुपर नेटवर्क कहा जाता है। अगला प्रश्न आपसे पूछा था, श्रीलंका के राष्ट्रपति कौन है? तो गोटाबाया राजपक्षे जो हैं श्रीलंका के राष्ट्रपति हैं, ठीक है। अगला प्रश्न आपसे पूछा था, कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष कौन है? तो एनी बेसेंट हैं, जो कि कांग्रेस की प्रथम महिला थी, और ये 1917 अधिवेशन जो कलकत्ता में हुआ था वहाँ पे इसकी महिला अध्यक्ष बनी थी। अगला प्रश्न आपसे पूछा था, पूर्वी तट बंदरगाह कौन सा नहीं है? तो जो कांडला उसमें ऑप्शन में था, कांडला बंदरगाह ये पूर्वी तट बंदरगाह नहीं है, ये हमारा पश्चिम तट गुजरात में स्थित है। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर।
अगला प्रश्न आपसे पूछा था, ग्रहों की गति का नियम किसने दिया था? तो ग्रहों की गति का नियम केपलर ने दिया था सन 1609 से 1619 के बीच में। अगला प्रश्न आपसे पूछा था, अल्बर्ट आइंस्टीन को 1921 में नोबेल पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया गया था? तो प्रकाश विद्युत प्रभाव की खोज के लिए सन 1921 में अल्बर्ट आइंस्टीन को भौतिक विज्ञान के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार दिया गया था। अगला प्रश्न आपसे पूछा था, ब्रिक्स में कौन सा देश नहीं है? तो ब्रिक्स में जो है श्रीलंका देश नहीं है। ब्रिक्स में ब्राज़ील, रसिया, इंडिया, चाइना और साउथ अफ्रीका देश हैं, जिसकी स्थापना हुई थी 2009 में। 2009 में इसमें साउथ अफ्रीका नहीं जुड़ा था, तो 2010 में साउथ अफ्रीका भी जुड़ गया, ठीक है। अगला प्रश्न आपसे पूछा था, राम प्रसाद बिस्मिल को फांसी किस कारण हुई थी? तो राम प्रसाद बिस्मिल को काकोरी हत्याकांड के कारण फांसी हुई थी, सॉरी काकोरी कांड की वजह से। और काकोरी कांड कब हुआ था? ये हुआ था, आप लोग कमेंट करके बताइए इसको कब हुआ था। और उनको जो फांसी दी गई थी 19 दिसंबर सन 1927 को दी गई थी। अगला प्रश्न आपसे पूछा था, भारत का प्रथम उपग्रह कौन सा था? तो आर्यभट्ट है भारत का प्रथम उपग्रह, जिसे लॉन्च किया गया था 19 अप्रैल 1975 को। अगला प्रश्न आपसे पूछा था, काफ़ी उत्पादन में अग्रणी देश कौन सा है? तो ब्राज़ील है काफ़ी उत्पादन में अग्रणी देश। अगर आपसे द्वितीय दूसरा पूछता है तो वियतनाम हो जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न आपसे पूछा था, स्वर्णिम चतुर्भुज परियोजना किससे संबंधित है? तो राजमार्ग से संबंधित है स्वर्णिम चतुर्भुज योजना, जो कि दिल्ली, कलकत्ता, मुंबई और चेन्नई को जोड़ती है और इसकी टोटल लंबाई 5846 किलोमीटर है। अगला प्रश्न आपसे पूछा था, भारत में कुल कितने नाभिकीय पावर प्लांट हैं? तो भारत में कुल सात नाभिकीय पावर प्लांट है। अगला प्रश्न आपसे पूछा था, कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है? तो इनमें से जो नहीं था वो आपको ऑप्शन में देखना था। मैं आपको बता देता हूँ कौन कौन से ऑपरेटिंग सिस्टम है। तो Microsoft, Windows, Apple, M C M A C O S जो है ये सब ऑपरेटिंग सिस्टम है। इसके अलावा जो भी ऑप्शन में रहा होगा वो सही हो जाता। अगला प्रश्न आपसे पूछा था, जिस प्रकार वाटर को हम लोग हैंडपम्प से निकालते हैं, मतलब वाटर को पंप करने के लिए हम लोग हैंडपम्प का यूज़ करते हैं, तो ब्लड का पंप करने के लिए हम किसका उपयोग करेंगे? तो हम लोग हृदय का यूज़ करेंगे, ठीक है। तो ये हमारे प्रथम शिफ्ट में आए हुए कुछ क्वेश्चन थे। अब हम लोग चलते हैं द्वितीय प्रश्न शिफ्ट में आए हुए प्रश्नों को देखते हैं, ठीक है। तो द्वितीय शिफ्ट में आए हुए प्रश्न को जो पहला प्रश्न पूछा था आपसे, किस मंदिर में केवल रात्रि आठ बजे के बाद महिलाओं को प्रवेश की अनुमति है? तो राजा राजेश्वर मंदिर जो कि केरल में है, इसमें क्या है, रात्रि आठ बजे के बाद ही महिलाओं को प्रवेश मिलता है और जबकि पुरुषों को सुबह से लेकर शाम तक की अनुमति होती है। अगला प्रश्न आपसे पूछा था, किस पर्वत से जल चारों तरफ, किसी पर्वत से जल अगर चारों तरफ प्रवाहित होता है तो उसे क्या कहा जाता है? तो उसे आरी प्रवाह कहा जाता है या अपकेंद्री प्रवाह, ठीक है। अगला प्रश्न आपसे पूछा था, 1923 में इंटरनेशनल क्रिमिनल पुलिस कमीशन जिसे आईसीपीसी की स्थापना कहाँ पर हुई थी? तो ये विनिया विनिया वियना ऑस्ट्रिया में हुई थी, लेकिन बाद में इसे फ्रांस में चेंज कर दिया गया था, फ्रांस में इसका हेडक्वार्टर बना दिया गया था उन्नीस सौ उन्नीस सौ मतलब कुछ बनाया गया था, इसमें मुझे क्लियर नहीं है कब है, आप लोग बताइएगा। इसमें कितने सदस्य हैं? एक सौ चौरानवे सदस्य हैं, ठीक है। अगला प्रश्न आपसे पूछा था 1917 में किस रसायन, किसे रसायन विज्ञान में त्रिक का नियम दिया था? तो 1917 में जर्मन के वैज्ञानिक डोबेनाइनर ने त्रिक का नियम दिया था। किसने दिया था? डोबेनाइनर ने त्रिक का नियम दिया था, ठीक है। अगला प्रश्न आपसे पूछा था, यक्षगान कहाँ का लोक नृत्य है? तो यक्षगान जो है कर्नाटक का लोक नृत्य है, ठीक है। अगला प्रश्न आपसे पूछा था, रैट होल माइनिंग कहाँ पर की जाती है? तो रैट होल जो माइनिंग है मणिपुर में की जाती है। अगला प्रश्न आपसे पूछा था, फरवरी 2019 में इसरो का कौन सा सैटेलाइट लॉन्च किया गया था? तो फरवरी 2019 में इसरो का G sat thirty one satellite launch किया गया था। और ये किस रॉकेट से लॉन्च किया गया था? तो Ariane five V C A नामक रॉकेट से लॉन्च किया गया था। इसे भारत से लॉन्च नहीं किया गया था, इसे फ्रांस की कंपनी फ्रेंच गुयाना से लॉन्च किया गया था, ठीक है। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न आपसे पूछा था, वनोन्मूलन को रोकने के लिए किस पर्यावरणविद को शांति का नोबेल पुरस्कार दिया गया? तो वांगरी मथाई को, जो ग्रीन बेल्ट मूवमेंट की संस्थापक हैं, इन्हें 2004 में केन्या से संबंधित है, इन्हें शांति का नोबेल दिया गया था। अगला प्रश्न आपसे पूछा था, कैल्शियम ऑक्साइड का अन्य नाम क्या है? तो इसे हम लोग बिना बुझा चूना भी कहते हैं कैल्शियम ऑक्साइड को, जिसका फॉर्मूला होता है सी ए ओ, ठीक है। अगला प्रश्न आपसे पूछा था, उस्ताद अहमद लाहौरी द्वारा डिजाइन उन्नीस सौ तिरासी में यूनेस्को विश्व विरासत सूची में शामिल साइट कौन सी है? तो ताजमहल है, जिसे अहमद, उस्ताद अहमद लाहौरी द्वारा डिजाइन किया गया है और इसे उन्नीस सौ तिरासी में यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट में भी दर्जा दिया गया है। अगला प्रश्न आपसे पूछा था, कौन सा वीडियो फॉर्मेट नहीं है? तो इसमें जो हमारा जेपीजी है ये हमारा वीडियो फॉर्मेट नहीं है, ये हमारा पीडीएफ फॉर्मेट है, और जबकि M P four dot M O V ये सब हमारे वीडियो फॉर्मेट हैं, ठीक है। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न आपसे पूछा था, काला पानी किस जेल का अन्य नाम है? तो सेलुलर जेल को हम लोग काला पानी की जेल के नाम से जानते हैं और यह कहाँ पे है? अंडमान निकोबार द्वीप समूह में है, ठीक है। अगला प्रश्न आपसे पूछा था, लक्षद्वीप में कौन सी भाषा बोली जाती है? तो लक्षद्वीप में मलयालम भाषा बोली जाती है। और मलयालम भाषा कहाँ बोली जाती है? तो केरल की भी राजकीय भाषा है मलयालम, ठीक है। अगला प्रश्न आपसे पूछा था, मलखम्ब किस राज्य का खेल है? तो मलखम्ब मध्य प्रदेश राज्य का खेल है, जिसे 9 अप्रैल 2013 को राज्य खे-, राजकीय खेल का दर्जा दिया गया था, ठीक है। अगला प्रश्न आपसे पूछा था, अप्रैल 2019 में इसरो द्वारा 28 अंतर्राष्ट्रीय ग्राहक की सैटेलाइट कहाँ से लॉन्च की गई थी? तो भारत के जितने भी मैक्सिमम सैटेलाइट होते हैं वो श्रीहरिकोटा आंध्र प्रदेश से ही लॉन्च किए जाते हैं। अगला प्रश्न आपसे पूछा था, अवैध तरीके से हिरासत में लिए गए व्यक्तियों को रिहा करने के लिए कौन सी रिट लगाई जाती है? तो हेबियस कॉर्पस रिट लगाई जाती है, जिसे हम लोग हिंदी में बंदी प्रत्यक्षीकरण रिट कहते हैं। ठीक है, चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न आपसे पूछा था 1909 में महात्मा गांधी ने कौन सी पुस्तक लिखा लिखा था कि अगर भारतीय अंग्रेज, क्या लिखा है? 1909 में महात्मा गांधी ने कौन सी पुस्तक लिखा था कि अगर भारतीय अंग्रेजों का साथ देना बंद कर दें तो ब्रिटिश शासन खत्म हो जाएगा। तो 1909 में भारत, महात्मा गांधी द्वारा लिखी गई पुस्तक हिंद स्वराज है या फिर इंडियन होम रूल्स है, ठीक है। अगला प्रश्न आपसे पूछा था, दक्षिण अफ्रीका से आने के बाद महात्मा गांधी ने किस यूनिवर्सिटी की ओपनिंग सेरेमनी में स्पीच दी? तो ये क्वेश्चन दोबारा पूछा गया है, इसके पहले भी ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है। तो बनारस हिंदू विश्वविद्यालय में इन्होंने ओपनिंग सेरेमनी में भाषण दिया था और बनारस हिंदू विश्वविद्यालय की जो ओपनिंग सेरेमनी थी चार फरवरी 1916 को थी, ठीक है। अगला प्रश्न आपसे पूछा था, UNEP United National Environment Programme का मुख्यालय कहाँ है? वो भी पूछा था भारत का मुख्यालय कहाँ है, भारत में कहाँ, तो नई दिल्ली में है। वैसे आपसे पूछता है यूएनईपी का मुख्यालय कहाँ है, तो नैरोबी का केन्या में है, ठीक है, नैरोबी केन्या में। अगला प्रश्न आपसे पूछा था, विलयन में हाइड्रोजन आयन की सांद्रता मापने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? तो पीएच स्केल का प्रयोग किया जाता है विलयन में हाइड्रोजन आयन की सांद्रता मापने के लिए। अगला प्रश्न आपसे पूछा था, भारत के प्रथम क्रिकेट क्लब की स्थापना कब हुई थी? तो सत्रह सौ बानवे में हुई थी भारत के प्रथम क्रिकेट क्लब की स्थापना, और कहाँ पे हुई थी? कोलकाता में हुई थी, ठीक है। अगला प्रश्न आपसे पूछा था, सन माइक्रोसिस्टम, सन माइक्रोसिस्टम जिसे 2009 में ओरेकल कॉर्पोरेशन ने अधिग्रहित कर लिया था, उसके संस्थापक कौन है? तो विनोद खोसले हैं। कौन है? विनोद खोसले। तो यहाँ से हमारे प्रथम शिफ्ट और द्वितीय शिफ्ट के सभी प्रश्न कंप्लीट होते हैं। अगर आप लोगों को इस वीडियो की पीडीएफ चाहिए तो नीचे वीडियो के दिए गए डिस्क्रिप्शन में हमारे telegram group का लिंक दिया है, आप लोग वहाँ से हमारे ग्रुप में ऐड हो जाइए, वहाँ पर मैं आप लोग को पीडीएफ प्रोवाइड करा दूंगा, ठीक है। तो वीडियो अगर आप लोग को अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक भी करिए, वीडियो को अपने दोस्तों को भी ज़रूर शेयर करिए। धन्यवाद।